मैं डॉक्टर मोहनलाल साहू, विभागाध्यक्ष इतिहास, राजकीय महाविद्यालय जालोर से सेवानिवृत्त। आज हम एक महत्वपूर्ण विषय पर बात कर रहे हैं आपसे, प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में शैलचित्र कला। शैलचित्र कला मुख्य रूप से विभिन्न जो नदी, नाले और पहाड़ी क्षेत्र के अंतर्गत जो शैलाश्रय बने हुए हैं, उन शैलाश्रयों के अंतर्गत आदि मानव द्वारा जो चित्र बनाए गए हैं, हमारे जो प्रारंभिक मानव जिस समय था, शैलचित्र कला का परिचय के रूप में इस दृष्टि से हम देख सकते हैं कि प्रारंभिक मानव जब उनको जो है किसी प्रकार का आवास उपलब्ध नहीं होता था, तो इन्हीं शैलाश्रयों में जो नदियों के किनारे या पहाड़ी क्षेत्र में या नदी घाटियों में जो बने हुए हैं, उनमें रहकर वहाँ पर अपनी जो स्वाभाविक अभिव्यक्ति के रूप में अपने उन शेल्टर्स में या शैलाश्रयों में जो उन्होंने चित्रकारी की है, वो चित्रकारी शैलचित्र कला के नाम से जानी जाती है। शैलचित्र कला की खोज की दृष्टि से हम यदि देखें तो संपूर्ण विश्व में इस शैलचित्र कला पर व्यापक स्तर से अध्ययन चल रहा है और इस अध्ययन की दृष्टि से यदि देखा जाए तो सर्वप्रथम जो शैलचित्र की खोज हुई थी वो स्पेन में अल्तामीरा की गुफाओं में हुई थी और उस अल्तामीरा की गुफा में भी एक रोचक प्रसंग के माध्यम से इस शैलचित्र कला की खोज हुई थी कि जो है मार्शलांद दी सेतुवाला नाम का एक व्यक्ति था, अपनी पाँच वर्षीय पुत्री के साथ अल्तामीरा की गुफाओं में पहाड़ी क्षेत्र में जब घूमने गया था तो अचानक जो है उसकी पुत्री पाँच वर्षीय वो अलग हो जाती है और अलग होने के बाद एक ऐसी गुफा में पहुंच जाती है जहां पर विशाल शैलचित्रों का भंडार था और यहीं से जो है इस शैलचित्र कला की अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में शुरुआत हुई थी। और भारत में जो शैलचित्रों की खोज है वो भी लगभग इसी के समकक्ष मानी गई है और यहाँ के जो खोज का जो श्रेय है उसमें कार्लाइल को विशेष रूप से खोज का श्रेय दिया जाता है और इसका उल्लेख जो है इतिहासकार स्मिथ ने 1906 ईस्वी में एक पुस्तक का प्रकाशन किया था, एंटीक्विटीज़ ऑफ india. उसके माध्यम से उस 1906 में जो इसका प्रकाशन कर दिया गया था। तो इस दृष्टि से भारतीय भारत में जो शैलचित्रों की खोज हुई है वो और विश्व में जो शैलचित्रों की खोज हुई है वो लगभग जो है बराबर सी है। और शैलचित्रों की विश्व में खोज की दृष्टि से या अध्ययन की दृष्टि से हम यदि देखते हैं तो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शैलचित्र कला के अध्ययन का जो है विशेष रूप से इसको महत्व दिया जा रहा है। और शैलचित्र कला के विध्ययन विश्व में अध्ययन की दृष्टि से एक जो है अलग से फेडरेशन बना हुआ है, international federation of rock art organisation, इस नाम से, इफ्राओ के नाम से ये संगठन है और इसके लगभग 22 जो है विश्व के देश हैं वो इस संगठन के सदस्य हैं। तो इस दृष्टि से हम कह सकते हैं कि शैलचित्र कला जो एक महत्वपूर्ण विषय के रूप में उभर कर आया है और इसका जो है भारत में ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व में इसके जो विभिन्न संगठनों के माध्यम से, विभिन्न संस्थाओं के माध्यम से काफ़ी जो अध्ययन किया जा रहा है। भारत में विशेष रूप से राशि नाम की एक संस्था कार्यरत है और ये संस्था जो है पूरा कला नाम का जो एक हम जर्नल निकालती है। इस जर्नल के माध्यम से संपूर्ण भारत में जो है इस कला से संबंधित जो विभिन्न लेख हैं इस पत्रिका में छपते हैं और उनका जो व्यापक प्रसार होता है। इसी प्रकार रॉक आर्ट रिसर्च नाम का जो जर्नल वो ऑस्ट्रेलिया से, ऑस्ट्रेलिया के जो मेलबोर्न है वहाँ से प्रकाशित होता है और इसमें संपूर्ण विश्व की जो शैलचित्र कला है उस शैलचित्र कला की जानकारी हमें इसके माध्यम से मिलती है। राशि का जो है हर वर्ष एक अधिवेशन होता है। इस अधिवेशन के अंतर्गत संपूर्ण विश्व से और संपूर्ण भारत से शैलचित्र कला के विशेषज्ञ आकर जो अपने पत्रवाचन करते हैं और पत्रवाचन के माध्यम से नई नई जो शैलचित्र कला की जो साइट्स हैं उन साइट्स पर जो है यहाँ पर आके अपना उद्बोधन देते हैं और उससे जो है नई नई जानकारियाँ हमें प्राप्त होती है। भारत में शैलचित्र कला से संबंधित जो खोज या कार्य जो हुए हैं उनमें विशेष रूप से मध्य प्रदेश में इसकी जो है ज़्यादा शुरुआत हुई थी और पद्मश्री वी एस वाकणकर साहब ने जो है भीमबेटका की खोज की थी और भीमबेटका जो है एक ऐसा स्थान है जहाँ पर शैलचित्र कला के जो है खूब भंडार मिले हैं और इसके साथ ही साथ उस समय के जो पाषाणकालीन जो औजार थे वो औजार भी हमें वहाँ से प्राप्त होते हैं। तो इस दृष्टि से भीमबेटका जो है भारत का जो है सबसे प्रसिद्ध जो है पुरातात्विक स्थल है और इसको जो है वर्ल्ड हेरिटेज में भी शामिल कर लिया गया है। तो इस दृष्टि से भीमबेटका के अलावा जो यहाँ के जो शैलचित्र कला है उसकी जानकारी हमें विंध्य क्षेत्र में जो रायसेन डिस्ट्रिक्ट है उसमें बहुत सा इसका जो खूब प्रसार हुआ है। दक्षिणी भारत में शैलचित्र कला का जो है व्यापक रूप से अध्ययन किया जा रहा है और महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्रोत में इस कला का जो है अध्ययन की दृष्टि से ये महत्वपूर्ण है। राजस्थान में जो शैलचित्र कला का अध्ययन है तो राजस्थान भी जो है शैलचित्र कला के अध्ययन की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण रहा है। और उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में ऑल india की सर्वे रिपोर्ट आई थी, आर्कियोलॉजिकल सर्वे रिव्यू की। उस रिव्यू के माध्यम से यहाँ राजस्थान में जो अपना जो बारह क्षेत्र है, बारह क्षेत्र में नाहरगढ़ इलाका है, नाहरगढ़ में, कपिलधारा में, कन्यादेह में शैलचित्रों की प्रारंभिक खोज हुई थी। और इसके उपरांत जो है यहाँ का जो दरा क्षेत्र है, आलनिया है, यहाँ से 22 किलोमीटर, कोटा से 22 किलोमीटर दूरी पर आलनिया है। आलनिया या चट्टानेश्वर के नाम से भी उसे जाना जाता है। तो यहाँ लगभग एक किलोमीटर के क्षेत्र में विशाल जो है शैल चित्रकला के भंडार हमें प्राप्त होते हैं। और इन शैल चित्रों की जो है खोज का श्रेय डॉक्टर जगत नारायण जी श्रीवास्तव जो यहाँ पर राजकीय महाविद्यालय कोटा में प्राध्यापक थे, उन्होंने जो है इन चित्रों की खोज की थी। और उसके बाद इस क्षेत्र में लगातार अध्ययन जो है चल रहा है। यहाँ से इस क्षेत्र से दरा के जो शैल चित्र हैं या आलनिया के जो शैल चित्र हैं, इन पे कुछ छात्रों ने शोध उपाधि भी प्राप्त की है। तो इस दृष्टि से हाड़ौती क्षेत्र जो है शैल चित्रकला की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसी प्रकार शैल चित्रकला को हम कह सकते हैं कि जो है ये एक ऐतिहासिक स्रोत में महत्वपूर्ण स्रोत माना गया है। और महत्वपूर्ण स्रोत इस दृष्टि से हम मान सकते हैं कि इस शैल चित्रकला के माध्यम से इसमें जो चित्रण किया गया है, उन चित्रण के माध्यम से हमें पूरी की पूरी एक सभ्यता और संस्कृति की जानकारी मिलती है। और सभ्यता और संस्कृति की जानकारी इस दृष्टि से मिलती है कि जिस प्रकार का चित्रण हमें इसमें मानव आकृतियाँ जैसे मिलती है तो उस समय के मानव चित्रण की जानकारी मिलती है। और विभिन्न जो देवी देवताओं के चित्र बने हुए हैं या विभिन्न जो वाद्य यंत्रों के इनके जो चित्र बने हुए हैं, इन चित्रों के माध्यम से हमें उस समय की जो है धार्मिक स्थिति की विभिन्न जो है कलात्मक जो स्थिति है उसकी जानकारी हमें प्राप्त होती है। और इसके अतिरिक्त जैसे मान लो सा जो है इस शैलचित्र कला के माध्यम से हमें एक ऐसा चित्र प्राप्त होता है जो यहाँ कई वर्षों पूर्व तक उपलब्ध नहीं था। जैसे शुतुरमुर्ग के जो है पैरों के निशान दरा में मिले हैं, इससे मिलता है कि हमारा, हमारी जो सभ्यता है ये अत्यधिक प्राचीन थी। और इस प्राचीनता की दृष्टि से भारत की जो सभ्यता है वो काफ़ी इन शैल चित्रों के माध्यम से हम इसको पीछे तक ले जा सकते हैं। इस दृष्टि से हम कह सकते हैं कि यदि शैल चित्रकला का जो है व्यापक रूप से अध्ययन किया जाए तो जो है ये भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में बहुत ही जो है महत्वपूर्ण स्रोत साबित हो सकता है। लेकिन सबसे बड़ी जो इसमें विडंबना ये है कि ये शैलचित्र कला जो है मानवीय कृत्यों के माध्यम से इसका क्षरण होता जा रहा है और इस को संरक्षण नहीं दिया गया तो जो ये हमारी महत्वपूर्ण पुरातात्विक धरोहर है, ये कुछ ही समय में समाप्त हो जाएगी। और इस दृष्टि से इस शैलचित्र कला को राजकीय संरक्षण आवश्यक है। और राजकीय संरक्षण में भी वास्तविक रूप से इसका संरक्षण किया जाए, तभी जो है इसका ये सुरक्षित रह सकती है। क्योंकि इनको जो है राष्ट्रीय स्मारक या राज्य स्मारक घोषित तो कर देते हैं, लेकिन वहाँ पर जो है उनकी पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था नहीं होने की वजह से इनको जो है पिकनिक स्थलों के रूप में जो लोग उपयोग में लेते हैं और वहाँ पर खाना आदि बनाकर जो है जितने भी शैलचित्र हैं, धुएँ से या इनसे जो है धूमिल हो चुके हैं। तो इसको जो रोका जाना बहुत आवश्यक है और जब तक हम इसे नहीं रोकेंगे, तब तक जो है ये स्थिति ये आएगी कि जो है हमें ये सारी जो है स्थितियाँ उपलब्ध नहीं हो पाएगी। कुछ जो है शैलचित्र कला के उदाहरण मैं आपको बता रहा हूँ और ये यहाँ से 22 किलोमीटर दूर जो चट्टानेश्वर या आलनिया नदी है, इस नदी के किनारे जो ये शैलचित्र प्राप्त हुए हैं, वहाँ पर सैकड़ों शैलचित्र हैं। लेकिन कुछ जो है एग्जाम्पल्स ये जो सामने चित्र दिखाई दे रहा है, इसमें लंबी आकृति में मानव आकृति है और ये जो है प्रारंभिक मानव द्वारा जिस प्रकार की आकृति बनाई गई है, ये एक स्वाभाविक अभिव्यक्ति है उसकी, एक लाइन जो है सीधी खड़ी खींच दी और ऊपर जो गोला बना दिया। तो एक प्रकार से जो है और इसको हम शैलचित्र कला की प्रारंभिक अवस्था कह सकते हैं। इसी प्रकार यहाँ के जो चित्र हैं, उनमें ये जो चित्र आपके सामने दिखाई दे रहा है, इसमें एक शेल्टर में जो है वृषभ की आकृति है और उसको जो है अलंकृत किया हुआ है। इसी प्रकार दूसरे जो चित्र में उसमें भी वृषभ की आकृति दी गई है और उसको जो है दौड़ता हुआ दिखाया गया है। और ये जो सामने बैलों की जो आकृति है, उसमें आपको दिखाई दे रहा है कि जो इतने सुंदर चित्र जो है प्रारंभिक मानव ने बनाए थे, उसमें अलंकरण किया था, लेकिन किसी ने जो उस पर आगे जो है ये सफ़ेद जो है चौक से या अन्य किसी साधन से जो इसको विकृत करने का प्रयास किया है। ये आलनिया का जो मुख्य शैलाश्रय है, उसी के अंतर्गत जो है ये दो आकृतियाँ बनी हुई है और इन आकृतियों में हमें जो है एक तो वृषभ का चित्रण है, दोनों ही जो है वृषभ हैं और ये नीचे की जो आकृति है जिसमें सुंदर चित्र वृषभ का बना हुआ है, इसमें ओवरलैपिंग सा दिखाई देता है कि पहले जो अन्य किसी जानवर की की आकृति इसमें बनी हुई थी और उसके ऊपर जो है ये वृषभ का आकृति बना दी गई है। तो ऐसे जो चित्र होते हैं, ये चित्र जो है काफ़ी और अधिक जो है प्राचीनता को साबित करते हैं और ये Painting जो है ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। इसी प्रकार ऊपर का जो चित्र बना हुआ है, इसमें भी एक जो है विशाल जो वृषभ की आकृति दी गई है। तो आलनिया के जितने भी हमें शैल चित्र मिलते हैं, उन शैल चित्रों में मानव चित्रण के साथ ही साथ जो है पशु चित्रण भी पर्याप्त मात्रा में मिलता है। पशु चित्रण के अलावा यहाँ पर जो है हाथी का चित्र और गेंडे का चित्र ये भी मिलते हैं जो कि यहाँ की प्राचीनता दिखाते हैं। इसमें जो चित्र आपको दिखाई दे रहे हैं, ये मानव आकृतियाँ हैं और ये जो है बारह के पास में ही शिवपुरा गांव है, वहाँ शिवपुरा से ये आकृतियाँ प्राप्त हुई हैं। और वी एस वाकणकर जी ने जो इनकी विशेष रूप से खोज की थी। और ये जो चित्र बने हुए हैं, इन चित्रों में और पूर्व में जो चित्र दिखाए गए हैं उनमें थोड़ा अंतर है। ये जो है उत्खनित चित्र हैं, एनग्रेव्ड हैं ये, और बाकी जो चित्र हैं वो ब्रश और कलर से बनाए हुए हैं, इनको खुदाई करके बनाया हुआ है। तो ये जो चित्र हैं ये अधिक प्राचीन है उन चित्रों की अपेक्षा। धन्यवाद।